आज हम बात करेंगे एक ऐसी थेरेपी के बारे में जो ऑटिस्टिक बच्चों के लिए मौज मस्ती का साधन और स्पीच के डेवलपमेंट में हेल्प भी करता है। बच्चे को अधिक सामाजिक बनाता है, जिससे बच्चा अधिक फ्रेंड्स बना पाता है और बच्चा अधिक फोकस्ड होकर काम कर पाएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर डी के राय। आज हम बात करेंगे Music Therapy के बारे में जो ऑटिस्टिक बच्चों के लिए वरदान हो सकता है। क्या आप जानते हैं कि हर उनसठ में से एक बच्चे को autism है, जिसमें बच्चे को बोलने की समस्या होती है, दूसरे लोगों से घुलता मिलता नहीं है, किसी चीज़ पर फोकस नहीं कर पाता है। ऐसे बच्चों के लिए Music Therapy वरदान हो सकता है, क्योंकि Music Therapy से बच्चे का कम्युनिकेशन स्किल बढ़ता है, बच्चा अधिक सामाजिक हो जाता है और अधिक फोकस होकर काम कर पाता है। Music Therapy क्या है? एएसडी बच्चे लाइट और साउंड के प्रति सेंसिटिव होते हैं, इसलिए लाइट और Music Therapy इनमें अधिक प्रभावी होता है। यदि आप Light Therapy के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो हमारा दूसरा वीडियो जाकर देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Music Therapy और Light Therapy और भी अधिक प्रभावी हो जाता है जब वैज्ञानिक रूप से प्रमाणित थेरेपी को इनके साथ जोड़ दिया जाता है। जब आप अपने बच्चे को Music Therapy सेशन में ले जाते हैं तो इनमें से किसी एक स्किल पर काम होता है, जैसे डांस, म्यूजिक सुनना, इंस्ट्रूमेंट बजाना, गीत लिखना या गीत गाना, इनमें से कोई भी हो सकता है। Music Therapy में कंसिस्टेंसी, फैमिलियरिटी और प्रेडिक्टेबिलिटी होती है जो एएसडी बच्चों के लिए आवश्यक होता है। Music Therapy का एएसडी बच्चों के ब्रेन पर क्या प्रभाव पड़ता है, आप इसे हम जानेंगे। Music Therapy से ब्रेन के सुनने वाले भाग और हाथ को नियंत्रित करने वाले भाग के बीच कनेक्शन में सुधार होता है। इससे बच्चा हाथ हिलाना और अन्य बिहेवियरल इश्यूज को कम कर पाता है। वहीं ब्रेन के सुनने और देखने वाले हिस्से के बीच में कनेक्शन कम हो जाता है। इससे बच्चे का लाइट और साउंड के प्रति सेंसिटिविटी कम हो जाती है और बच्चा तेज आवाज़ और ब्राइट लाइट से डिस्ट्रैक्ट नहीं हो पाता है। अब बच्चा सामाजिक परिस्थितियों पर अधिक फोकस कर पाता है और अधिक सामाजिक हो जाता है और अधिक फ्रेंड बना पाता है। Music Therapy सेशन होता कैसे है? यह बच्चे की क्षमताओं और परिस्थितियों पर डिपेंड करता है। इसमें बच्चे को निश्चित समय तक और निश्चित अंतराल पर थेरेपी दी जाती है जो प्रॉपरली प्लान्ड होता है। इसमें बच्चे की आवश्यकता के अनुसार सेंसरी स्टिमुलस को बढ़ाया या घटाया जाता है। ऑटिस्टिक बच्चे विजुअल लर्नर होते हैं, इसलिए इन बच्चों का शेड्यूल चित्रों द्वारा बनाया जाता है। जो सीखना होता है उसे भी चित्रों के एक क्रम में सजा करके वीडियो का रूप दे देते हैं और उसमें बच्चे को अच्छा लगने वाला म्यूजिक भी जोड़ देते हैं। इस तरह बच्चे को स्पीच, सोशल और मोटर स्किल्स की ट्रेनिंग देते हैं। इस अप्रोच से Music Therapy मेडिकली भी उपयोगी हो जाता है और बच्चे के लिए मौज मस्ती का साधन हो जाता है। यदि आप अपने बच्चे में Music Therapy कराना चाहते हैं तो आपको ध्यान रखना होगा कि Music Therapy डॉक्टर के सलाह के अनुसार ही कराना चाहिए। माता पिता को स्वयं शुरुआत में सेशन अटेंड करना चाहिए जब तक कि बच्चा Music Therapy में कंफर्टेबल ना हो जाए। बच्चे के पसंद के सॉन्ग्स आप सेलेक्ट करके थेरेपिस्ट को दे दें। अब देखना होगा कि कैसे म्यूजिक क्लास को बच्चे के लिए मौज मस्ती का साधन बनाया जाए। हमें बच्चे को समझाना होगा कि म्यूजिक, डांस या इंस्ट्रूमेंट बजाने से दूसरों से संबंध बनाना आसान हो जाएगा, इससे तुम अधिक फ्रेंड्स बना सकोगे और बच्चा एक बेहतर जीवन जी पाएगा। इस तरह से Music Therapy ऑटिस्टिक बच्चों के लिए वरदान हो सकता है। यदि यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और दूसरे लोगों के साथ शेयर करें।